छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन से संबंधित 10 प्रश्नों पर रोज हम लोग डिस्कशन करते हैं, जो कि cgpsc और cg vyapam की परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो आप लोग जो है वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। सीधे हम लोग क्वेश्चंस पर आते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ में नियुक्त निम्न मराठा सूबेदारों का कार्यकाल के अनुसार सही क्रम क्या है। तो नीचे ना कुछ मराठा सूबेदारों का नाम दिया हुआ है। हमारे छत्तीसगढ़ में जब मराठों का शासन था तो शुरुआत में जो बिंबाजी भोसले थे उन्होंने तो प्रत्यक्ष शासन किया, लेकिन बिंबाजी भोसले के बाद जब व्यंकोजी भोसले आए तो जो व्यंकोजी भोसले थे वो खुद को नागपुर की राजनीति से पृथक नहीं करना चाहते थे, वो नागपुर में ही रहना चाहते थे। इसीलिए उन्होंने, जिनको व्यंकोजी भोसले को छत्तीसगढ़ का क्षेत्र मिला हुआ था, तो उन्होंने क्या किया, छत्तीसगढ़ के लिए सूबेदारों की नियुक्ति करना शुरू किया। इसी को क्या बोला गया, सूबा शासन या फिर सूबेदारी प्रथा। तो हमारे छत्तीसगढ़ में सूबा शासन था और सूबा शासन के अंतर्गत काफी सारे सूबेदारों की नियुक्ति हुई। क्या होता था, छत्तीसगढ़ को नीलाम किया जाता था, जो सर्वाधिक राजस्व वसूल करके देने का वायदा करता उसको जो है सूबेदार बनाया जाता था। तो यहाँ कुछ सूबेदारों के नाम दिए हुए हैं, केशव गोविंद, विट्ठल राव दिनकर, उसके बाद महिपत राव, फिर सखाराम हरि। तो इनका जो है कार्यकाल के अनुसार सही क्रम क्या होगा ये आपको बताना है। आप लोग जो है नीचे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दे सकते हैं। चलिए हम लोग देख लेते हैं भाई सबसे पहले कौन था, उसके बाद कौन था। तो देखिएगा सबसे जो पहले सूबेदार थे वो थे महिपत राव। महिपत राव सबसे पहले थे, तो ये आपका जो है तीसरा, ये सबसे पहले हो जाएगा। उसके बाद जो दूसरे नंबर में थे विठल राव दिनकर। विठल राव दिनकर जिनके समय में वो जो परगना पद्धति लागू हुआ था ना विठल राव दिनकर के समय में। उसके बाद देखिएगा तीसरे नंबर में थे केशव गोविंद। तीसरे नंबर में कौन थे, केशव गोविंद। ये तीसरे नंबर में आ जाएंगे केशव गोविंद, मतलब कि तीन दो एक। और आखिरी में थे सखाराम हरि, ये चौथे नंबर में, सखाराम हरि चौथे नंबर में। तो क्या आपका आंसर हो जाएगा, तीन दो एक चार, तीन दो एक चार। सबसे पहले महिपत राव, उसके बाद विठल राव दिनकर, फिर केशव गोविंद, उसके बाद आएंगे सखाराम हरि। तो तीन दो एक चार ये आपका सही उत्तर होगा। तीन दो एक चार, तीन दो एक चार ये रहा आपका स जो है इसका उत्तर होगा। जो केशव गोविंद है ना, इनमें से इसका सबसे लंबा कार्यकाल था। पूछा जाता है कि किस सूबेदार ने सबसे अधिक समय तक सूबेदार के रूप में कार्य किया, तो केशव गोविंद ने। वहीं जो पहले सूबेदार थे महिपत राव दिनकर, और जो विठल राव दिनकर थे इनके समय में सूबा शासन, सॉरी जो परगना पद्धति है उसकी शुरुआत हुई थी। सत्ताईस परगने बनाए थे ना विठल राव दिनकर ने। वहीं जो सखाराम हरि है ना, इसको रतनपुर के किसी व्यक्ति ने गोली मार दी थी, क्योंकि जो सखाराम हरि था ये अधिक राजस्व वसूल करने की कोशिश कर रहा था। तो ये तमाम बातें भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस ब्रिटिश अधिकारी ने छत्तीसगढ़ की राजधानी रतनपुर से रायपुर स्थानांतरित किया? काफी बार पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत बार ये पूछा गया है। तो देखिएगा, हमारे छत्तीसगढ़ में ना जब सूबा शासन इसकी जब समाप्ति होती है अठारह सौ अट्ठारह में, द्वितीय सॉरी तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध के पश्चात, इसके बाद क्या होता है, जो मराठा हैं, जो नागपुर के जो भोसला शासक थे, उन पर अंग्रेजों का नियंत्रण स्थापित हो जाता है, क्योंकि जो नागपुर का भोसला शासक है वो अल्पवयस्क होता है। अब चूंकि हमारा जो छत्तीसगढ़ है वो नागपुर के भोसले शासकों के अधीन था, तो इस बीच जब नागपुर का क्षेत्र अंग्रेजों के नियंत्रण में चला जाता है तो हमारा छत्तीसगढ़ भी अंग्रेजों के नियंत्रण में चला जाता है और लगभग 12 वर्ष तक छत्तीसगढ़ पर अंग्रेज अप्रत्यक्ष रूप से शासन करते हैं। और इस समय जो है ना छत्तीसगढ़ के प्रशासक के रूप में ब्रिटिश अधीक्षकों की नियुक्ति की जाती थी। तो यहाँ पर आपको बताना है कि किस ब्रिटिश अधिकारी ने छत्तीसगढ़ की राजधानी रतनपुर से रायपुर स्थानांतरित किया। काफी बार पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिएगा, जो मेजर एगन्यू है इसी ने जो है रतनपुर से राजधानी रायपुर स्थानांतरित किया था। सबसे पहले नंबर के जो अधीक्षक थे वो कैप्टन एडमंड थे 1818 में, लेकिन थोड़े ही समय में इसकी डेथ हो गई। फिर मेजर एगन्यू ये जो है छत्तीसगढ़ के ब्रिटिश अधीक्षक के रूप में छत्तीसगढ़ आता है और इसी ने प्रशासनिक फेरबदल करते हुए छत्तीसगढ़ क्षेत्र की राजधानी रतनपुर से रायपुर स्थानांतरित किया था। तो काफी बार पूछा गया क्वेश्चन है, इसको ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, जनवरी अठारह सौ अट्ठावन में रायपुर में हुई सिपाही विद्रोह का नेता कौन था? आप लोग इसका आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो देखिएगा, अठारह सौ अट्ठावन की क्रांति का प्रभाव हमारे छत्तीसगढ़ में पड़ा था। वीर नारायण सिंह, उनका नाम आपको मालूम ही होगा, जिन्होंने यहाँ विद्रोह का नेतृत्व किया था। तो यहाँ पूछ रहा है कि जनवरी अठारह सौ अट्ठावन में रायपुर में सिपाही विद्रोह हुआ था, तो वहां नेतृत्व किसने किया था, नेता कौन थे? तो देखिएगा कौन थे भाई नेता, तो जो वीर नारायण सिंह थे भाई, उनको तो 10 दिसंबर अठारह सौ सत्तावन में ही मृत्युदंड दे दिया गया था। तो यहाँ तो जनवरी अठारह सौ अट्ठावन की बात हो रही है, तो वीर नारायण सिंह तो नहीं हो सकते, इन्होंने सोना खान से विद्रोह का नेतृत्व किया था ना। जो गेंद सिंह है, शहीद गेंद सिंह, भाई ये तो 1825 में परलकोट क्षेत्र में विद्रोह किए थे, जिनको 1825 में ही मृत्युदंड दे दिया गया था। तो ये भी नहीं होंगे, तो कौन होंगे? हनुमान सिंह। हनुमान सिंह जो कि ब्रिटिश सेना में सिपाही थे।
और इन्होंने ही जो है रायपुर में सिपाही विद्रोह का नेतृत्व किया था, हनुमान सिंह। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। असहयोग आंदोलन में दुर्ग से इन वकीलों ने वकालत का परित्याग किया था। देखिएगा, अभी हम लोग जो हमारा भारत का इतिहास हम लोग पढ़ रहे हैं ना, तो आधुनिक भारत का इतिहास हम लोग पढ़ रहे हैं, जिसमें हम लोगों ने असहयोग आंदोलन पढ़ा, सविनय अवज्ञा आंदोलन पढ़ा। तो इस काल अवधि में हमारे छत्तीसगढ़ में क्या क्या हो रहा था, मतलब कि भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में छत्तीसगढ़ का क्या योगदान रहा, यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो प्रश्न कर रहा है कि असहयोग आंदोलन में दुर्ग से इन वकीलों ने वकालत का त्याग किया। देखिएगा, जो महात्मा गांधी जी ने बोला कि भाई आप जो सरकारी अदालत है, मतलब कि अदालतों का त्याग करिए, तो वकीलों ने जो है अदालतों का त्याग किया, बड़े-बड़े वकीलों ने अदालतों का त्याग किया। तो हमारे छत्तीसगढ़ के किन नेताओं ने दुर्ग से वकालत का त्याग किया, ये आपको बताना है। तो देखिएगा, इनमें से ना जो घनश्याम सिंह गुप्त हैं, उसके बाद जो रत्नाकर झा हैं, ये दोनों कहाँ से हैं? दुर्ग से। तो इन दोनों ने जो है दुर्ग से वकालत का त्याग किया था। तो दो और चार आपका आंसर होगा, दो और चार, ये द, द आपका जो है उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित करने को बोल रहा है, तो आप लोग भी जो है साथ-साथ में जितने भी क्वेश्चन हैं उनको बनाते चलिएगा। तो सुमेलित कर लेते हैं भाई। तो देखो, एक तरफ जो है ये विद्रोह है, विद्रोह स्थल है, और दूसरी तरफ उसका स्थान दिया हुआ है, तो इसको आपको सुमेल करना है, सुमेलित करना है, जोड़ी मिलाना है। तो देख लेते हैं, जो तमोरा है, ये सब ना जंगल सत्याग्रह है, सब जंगल सत्याग्रह है, सबके आगे जंगल सत्याग्रह लगाइएगा। तमोरा जंगल सत्याग्रह, तमोरा जंगल सत्याग्रह, ये जो तमोरा है भाई महासमुंद में है, और ये कब हुआ था तमोरा जंगल सत्याग्रह? तो सितंबर 1930 में, सितंबर 1930 में हुआ था तमोरा जंगल सत्याग्रह। रुद्री नवागांव जंगल सत्याग्रह ये हुआ था अगस्त 1930 में। रुद्री कब हुआ था? अगस्त 1930। उसके बाद मोहबना, मोहबना जंगल सत्याग्रह ये हुआ था जुलाई 1930 में, मतलब ये दो। उसके बाद गट्टासिल्ली जंगल सत्याग्रह जो कि जून 1930 में हुआ था। ये चार तीन दो एक, ये आपका आंसर होगा, चार तीन दो एक, चार तीन दो एक। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि ये स्थल किन किन जिलों में है और इनका नेतृत्वकर्ता कौन कौन था, ये जरूर बताइएगा। मैं आने वाले वीडियोस में जरूर आप लोगों को ये चीज़ बताऊंगा। तो ये भी पूछा जाता है कि ये जो जंगल सत्याग्रह है, तमोरा जंगल सत्याग्रह, ये कहाँ पर हुआ था, नेतृत्वकर्ता कौन था, कोई खास घटना घटित हुई थी, तो वो भी अक्सर पूछा जाता है। तिथि तो पूछा ही जाता है और इस तरह से काफ़ी पूछा गया है। ऐसे आपको जो है जंगल सत्याग्रह जो कि 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन के टाइम पर हुआ था, तो वो अक्सर पूछा जाता है। तो क्या आंसर होगा भाई इसका? चार तीन दो एक, चार तीन दो एक, आ, ये नहीं नहीं ये नहीं, आ, ये ब चार तीन दो एक, ये इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कबीरधाम जिले में किस खनिज के भंडार हैं? तो कबीरधाम जिला जिसको कवर्धा भी बोला जाता है, तो भाई यहाँ पर किस खनिज के भंडार हैं? तो कोयला भाई, कोयला तो भाई सब उत्तर में मिलता है, उत्तरी छत्तीसगढ़ में। लोहा तो यहाँ से क्या मिलता है? लोहा। यहाँ से जो है लौह अयस्क के भंडार प्राप्त हुए हैं। एकलामा चेलिकलामा करके स्थल है ना, एकलामा चेलिकलामा, बड़ा मज़ेदार नाम है एकलामा चेलिकलामा। तो यहाँ पर जो है लौह अयस्क की खदानें देखने को मिली है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत की संविधान निर्माण सभा में छत्तीसगढ़ के निम्न व्यक्ति ब्रिटिश क्षेत्र से निर्वाचित हुए थे। देखिएगा 1946 में भारत में संविधान निर्माण सभा का गठन किया गया और उसके लिए चुनाव वगैरह हुए, तो हमारे छत्तीसगढ़ से भी कुछ नेता चुने गए थे। तो कौन-कौन चुने गए थे ये आप लोगों को बताना है। तो देखिएगा पंडित रविशंकर शुक्ल जी चुने गए थे, ई राघवेंद्र राव ये नहीं चुने गए थे, ठाकुर छेदीलाल चुने गए थे जिसको कई बार बैरिस्टर छेदीलाल भी लिखा जाता है, घनश्याम सिंह गुप्त जी ये भी चुने गए थे। अब जो पंडित रविशंकर शुक्ल हैं ये रायपुर से चुने गए थे, ठाकुर छेदीलाल मतलब बैरिस्टर छेदीलाल ये बिलासपुर से चुने गए थे, घनश्याम सिंह गुप्त ये दुर्ग से चुने गए थे। मतलब 1 3 4 ई राघवेंद्र राव जी नहीं थे। तो 1 3 4 आपका आंसर होगा। 1 3 4 कहाँ गया, ये रहा द 1 3 4। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बस्तर जिले में किस खनिज का भंडार नहीं है? बस्तर जिले में तो देखिएगा बस्तर जिले में आपको जो है क्या क्या मिलेगा? अभ्रंक ये मिलेगा, ग्रेनाइट भी मिलेगा। आप इसका आंसर दीजिए बहुत जल्दी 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 इसका आंसर दीजिएगा। तो अभ्रंक यहाँ मिलता है, ग्रेनाइट यहाँ मिलता है, बॉक्साइट भी यहाँ पर मिलता है। बॉक्साइट के वैसे उतना ज़्यादा नहीं मिलता है, काफ़ी कम मिलता है, लेकिन मिलता है। लेकिन जो लोहा है, लौह अयस्क, वो बस्तर जिले में नहीं मिलता है, ध्यान रखेंगे। देखो जो बस्तर जिला है वर्तमान समय में इसकी जो सीमाएं हैं काफ़ी सीमित हो गई है। किसी समय में जो बस्तर जिला है, आज का जो पूरा बस्तर संभाग है ना, वो पूरा का पूरा एक जिला हुआ करता था किसी ज़माने में। ये उन्नीस सौ अंठानबे से पहले, उन्नीस सौ अंठानबे में कांकेर और दंतेवाड़ा जिले का गठन हुआ ना, उससे पहले तक पूरा का पूरा जो बस्तर संभाग है, जो कि सात जिले हैं ना बस्तर संभाग में, वो सब एक जिला कहलाता था। लेकिन आज के समय में जो बस्तर जिला है उसकी सीमाएं काफ़ी सीमित हो चुकी है। तो अभी जो लौह अयस्क वाला जो क्षेत्र है, जो दंतेवाड़ा हो गया, नारायणपुर हो गया, कांकेर हो गया, वो जो है अलग-अलग जिले बन गए हैं। तो अगर हम प्रॉपर बस्तर जिले की बात करें तो अभ्रंक मिल जाता है, ग्रेनाइट भी कुछ स्थानों पर मिलता है, बॉक्साइट भी मिलता है, लेकिन लौह अयस्क के विषय में अभी तक कोई भी जानकारी प्राप्त नहीं हुई है। तो ये ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। राज्य में कौन सा क्षेत्र कम वर्षा प्राप्त करता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार पूछा गया है। इसका आंसर दीजिए नीचे कमेंट बॉक्स में। तो देखिएगा जो मैकल पर्वत श्रृंखला है ना, जो कि राजनांदगांव और कबीरधाम जिले में विस्तृत है, जो कि विंध्याचल पर्वत श्रृंखला का, सॉरी विंध्याचल नहीं, ये सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला का पूर्वी भाग है। तो ये जो है कम वर्षा वाला क्षेत्र है, जिसको वृष्टि छाया क्षेत्र भी बोला जाता है। दरअसल जो पर्वत श्रृंखला का जो पूर्वी भाग होता है ना, वो अधिकतर कम वर्षा वाला क्षेत्र होता है। दुनिया भर में जितनी भी पर्वत श्रृंखलाएं हैं उस, उसका जो पूर्वी भाग होगा वहाँ पर जो है वर्षा की मात्रा कम ही देखने को मिलती है। जो सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला है उसका जो पूर्वी भाग है ये यही मैकल पर्वत श्रृंखला है। तो ये इसका आंसर होगा मै, मैकल पर्वत श्रृंखला। अगला क्वेश्चन है जो कि इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन होगा, राज्य के किस स्थान पर संगीत विश्वविद्यालय स्थापित है? तो ये बड़ा आसान क्वेश्चन है, खैरागढ़, रायगढ़, सारंगढ़, लाफागढ़। तो बताइए कमेंट बॉक्स में कहाँ पर है भाई संगीत विश्वविद्यालय? तो खैरागढ़ में। खैरागढ़ जो कि राजनांदगांव जिले के अंतर्गत आता है और राज्य के चौदह रियासतों में से एक रियासत खैरागढ़ भी हुआ करता था। उन्नीस सौ छप्पन में इस विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी, जो कि संपूर्ण एशिया महाद्वीप का पहला संगीत विश्वविद्यालय था और हमारे छत्तीसगढ़ में स्थापित होने वाला पहला विश्वविद्यालय। अगर विश्वविद्यालय पूछे ना, पहला विश्वविद्यालय, तो वो यही था, छत्तीसगढ़ का पहला विश्वविद्यालय। संगीत विश्वविद्यालय के मामले में पूरे एशिया का पहला विश्वविद्यालय, ध्यान रखना। इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आप मुझे बताइएगा कमेंट करके कि आपसे कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए। किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो या आप लोगों को लगता है कि मैंने कहीं पर कोई मिस्टेक की है तो ज़रूर बताइएगा ताकि मैं उसको सुधार सकूं। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।